आज की video में बात करूंगा आपके बहुत बड़े कंफ्यूजन को लेकर जो बहुत सारे विद्यार्थियों के मस्तिष्क में लगातार आ रहा है अपने Medium को लेकर, क्योंकि जो Admit Card आए हैं उनसे रिलेटेड बहुत सारे कमेंट मेरी video पर आए हैं और उस video में लगातार यही क्वेरी हो रही है कि सर हमने Hindi Medium का फॉर्म भरा था मगर हमारा जो Medium आया है Admit Card पर वो English आया है। तो इस कंफ्यूजन को मैं क्लियरिफाई कर देता हूं आज आपको इस video के माध्यम से। Video की इंपॉर्टेंस को देखते हुए आप इसको शेयर बटन के माध्यम से व्हाट्सएप और फेसबुक पर शेयर जरूर कर दें, जिससे ज्यादा लोगों के पास ये इंफॉर्मेशन पहुंच सके और वो भी इस चीज का बेनिफिट उठा पाए और असली जानकारी प्राप्त कर पाए। Hi friends, Ashwani Kumar Awasthi, you watching my YouTube channel Ashvani Avasthi. जैसे कि आप देख रहे हैं स्क्रीन पर लोग कमेंट कर रहे हैं video पर। लास्ट मैंने Admit Card की video अपलोड की थी, वहां पर लिखा हुआ है sir please tell me, form Hindi medium से डाला था बट English आया है, प्लीज टेल मी। नीचे एक और कमेंट लगा हुआ है यहां पर, सर Hindi Medium में फॉर्म फिल किया था बट Admit Card में english medium आ रहा है, क्या करें? ठीक है, तो यहां पर जो कमेंट यहां पर दिए गए हैं इसके अकॉर्डिंग अगर देखा जाए, देखिए एक चीज मैं आपको क्लैरिफाई कर दूं कि अब पेपर जो है वो ओवरऑल पूरा ऑब्जेक्टिव है, यानी सारे के सारे 100 क्वेश्चन जो आने हैं वो टोटल 100 क्वेश्चंस आपके दोनों लैंग्वेज में आएगा, दोनों लैंग्वेज में होगा, Hindi English दोनों लैंग्वेज में होगा। आप सोल्यूशन करेंगे और पेपर सेट एक ही आता है Nielit O Level का, चाहे ए लेवल हो, बी लेवल हो, सी लेवल हो, किसी भी लेवल का पेपर है वो एक ही सेट आता है। सो that's why ये चीज माइंड के अंदर बढ़ा कर रखिएगा कि O Level के पेपर में जो 100 क्वेश्चंस ऑब्जेक्टिव टाइप आपके आने हैं उन क्वेश्चन को चाहे आप Hindi में करें या English में करें, आपके लिए बात एक ही है। आप क्वेश्चन को Hindi में पढ़िएगा और सोल्यूशन ओएमआर शीट पर जो टिक करना है वो ऑप्शन चारों वही होने हैं, तो आप कैसे भी टिक करिए बात वही है। आपके Medium के चेंज होने से कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, ये चीज माइंड के अंदर बैठा के रखिएगा। क्योंकि इस बार जब फॉर्म भरा गया था तो मैंने इस चीज के बारे में क्वेरी भी की थी कि सर जब पेपर में ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आने हैं तो आपके Hindi Medium और english medium से क्या मतलब है। तो उन्होंने साफ तौर पर इस चीज को क्लेरिफाई किया था कि Medium सिर्फ हम इसलिए भरवाते हैं कि बच्चे का क्लियरिफिकेशन रहे कि वो किस Medium से पेपर देना चाहता है, और इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है क्योंकि अब अगर रिटर्न पेपर नहीं है तो Medium का कोई फर्क नहीं पड़ता। क्योंकि पहले क्या होता था कि आपका 40 मार्क्स का ऑब्जेक्टिव टाइप का क्वेश्चन पेपर आता था और 60 मार्क्स, मार्क्स का डिस्क्रिप्टिव टाइप पेपर आता था, जिसमें आपको थ्योरी लिखनी पड़ती थी। वहां पर Hindi Medium वाले Hindi में थ्योरी लिखते थे और english medium वाले English में थ्योरी लिखते थे, जिनकी कॉपी सेपरेटली English और Hindi टीचर को भेजी जाती थी, जिससे वो कॉपी सही तरीके से उनका मूल्यांकन किया सके। अब सारा ही पेपर ओएमआर शीट पर बेस्ड है, यानी ऑब्जेक्टिव टाइप होना है, तो आप English में पेपर पढ़ के क्वेश्चन का आंसर दीजिए या Hindi में पढ़ के दीजिए, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। तो उससे आप लोग बिल्कुल भी चिंता मत करें, आप अपने पेपर की तैयारी करें और आराम से पेपर दें।
तो ये थी लेटेस्ट इंफॉर्मेशन जो कि क्वेरी के अनुसार आपको सोल्यूशन दिया है मैंने। और अगर कोई डाउट और भी रहता है तो आप कमेंट सेक्शन के माध्यम से पूछ सकते हैं। एट लास्ट मैं यही कहना चाहूंगा, thanks for watching my video, thank you.